बरसात का दिन था। एक बिच्छू नाले में तेजी से बहता जा रहा था। संत ने बिच्छू को नाली में बहता देख अपने हाथ से पकड़कर बाहर निकाला। बिच्छू ने अपने स्वभाव के कारण संत को डंक मारकर नाले में गिर गया। संत ने बिच्छू को फिर अपने हाथ से निकाला। बिच्छू ने संत को फिर डंक मारा। ऐसा दो तीन बार और हुआ। पास ही वैद्यराज का घर था। वह संत को देख रहे थे। वैद्यराज दौड़ते हुए आए। उन्होंने बिच्छू को एक डंडे के सहारे दूर फेंक दिया। संत से कहा, आप जानते हैं बिच्छू का स्वभाव नुकसान पहुंचाने का होता है, फिर भी आपने उसको अपने हाथ से बचाया। आप ऐसा क्यों कर रहे थे? संत ने कहा, वह अपना स्वभाव नहीं बदल सकता तो मैं अपना स्वभाव कैसे बदल लूं? शिक्षा, विषम परिस्थितियों में भी अपने स्वभाव को नहीं बदलना चाहिए।